चलिए फ्रेंड्स, आप सभी को एक बार पुनः welcome, सुस्वागतम सभी को आपके अपने यूट्यूब चैनल EDUCATION MALL पे मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ। सभी को नमस्कार, सभी को प्रणाम साथियों। तो एक बार पुनः आपके सामने CHEMISTRY का ही सेक्शन लेकर आया हूँ दोस्तों क्लास टेंथ के लिए। और आप लोग को पता होगा दोस्तों कि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड लिखा गया है, जिसमें से आप लोग को एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस या तो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम लोग को दो अंक में पूछे जाते हैं, जो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे हमने कुछ कंपाउंड लिखा है, इस कंपाउंड के बारे में जैसे बात करें, जैसे आपको मीथेन लिखा गया है तो एग्जाम में हम लोग को देगा कि मीथेन बनाते कैसे हैं, मीथेन कैसे बनाया जाता है। तो मीथेन कैसे बनाया जाता है तो इसके बारे में आपको समझना पड़ेगा कि मीथेन हम लोग बनाते कैसे हैं। तो आपको ये क्वेश्चंस कई एक बार बोर्ड एग्जाम में दिया जा चुका है दोस्तों। और इसमें हम लोग यदि बात करें तो आपको पाँच अंक में भी क्वेश्चन पूछा गया है कि मीथेन हम लोग प्रयोगशाला में बनाते कैसे हैं। तो सबसे पहले कुछ कंपाउंड हमने लिखा है, एक एक करके मैं प्रत्येक कंपाउंड के बारे में आपको बताऊंगा ताकि आपको समझ में आना चाहिए। तो चलिए मैं प्रारंभ करता हूं वीडियो को दोस्तों। और यदि आपको समझ में आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हो सके तो कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम लोग बात करें तो सबसे पहला कंपाउंड मैं लिया हूँ, वहाँ पे जो आपको सी एच फोर लिखा गया था, क्वेश्चन देगा कि मीथेन कैसे बनाया जाता है। आपको क्वेश्चन पूछेगा कि मीथेन कैसे बनाया जाता है, तो आपको बोलना पड़ेगा दोस्तों, हम लोग बोलते हैं कि कैसे बनाया जाता है, तो बनाने की विधि की यदि हम लोग बात करें, बनाने की विधि, तो आपको देगा क्वेश्चन कि मीथेन कैसे बनाया जाता है, तो बनाने की विधि की यदि हम लोग बात करें तो पहले तो मीथेन का फार्मूला होता है सी एच फोर। और दूसरा क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि मीथेन को हम लोग सरलतम हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि मीथेन को हम लोग प्राकृतिक गैस कहते हैं। चौथा क्वेश्चन ध्यान रखना है कि मीथेन को हम लोग मार्श गैस कहते हैं। इस ऑब्जेक्टिव पहले समझ लीजिए, मीथेन को हम लोग प्राकृतिक गैस कहते हैं। यदि आपसे क्वेश्चन पूछे कि प्राकृतिक गैस किसे कहा जाता है तो मीथेन को कहा जाता है। दूसरा क्वेश्चन देगा कि सरलतम हाइड्रोकार्बन कौन होता है, तो सरलतम हाइड्रोकार्बन कौन होता है, तो सरलतम हाइड्रोकार्बन आपको मीथेन होता है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन देगा कि आपको सीएनजी जो होता है, सीएनजी, सीएनजी यदि बात करें जिसको हम लोग बोलते हैं संपीड़ित प्राकृतिक गैस, क्या हम लोग बोलते हैं संपीड़ित प्राकृतिक गैस, तो संपीड़ित प्राकृतिक गैस में कौन सा गैस पाया जाता है, तो हम लोग बोलेंगे कि मीथेन गैस पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देगा कि बायोगैस, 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 बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है, बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है, तो बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है, मीथेन होता है। यदि आपसे पूछे मार्श गैस किसे कहा जाता है, मार्श गैस किसे कहा जाता है, मार्श गैस किसे कहा जाता है, तो उसका भी आंसर आपको क्या होगा, मीथेन होगा।
तो हम लोग को एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग को मीथेन बहुत ऑब्जेक्टिव के लिए इम्पोर्टेंट माना जाता है, क्योंकि मीथेन को ही हम लोग मार्श गैस कहते हैं, मीथेन को ही हम लोग प्राकृतिक गैस कहते हैं, मीथेन को ही हम लोग सरलतम हाइड्रोकार्बन कहते हैं और मीथेन आप लोग बोल सकते हैं कि बायोगैस का मुख्य घटक होता है। उसके पश्चात बात करें तो आपको सीएनजी का मुख्य घटक भी आपको मीथेन ही होता है। तो इसको हम लोग को बनाने की विधि देखना है दोस्तों कि हम लोग मीथेन बनाते कैसे हैं। तो चलिए आपको ऑब्जेक्टिव अब तक समझ में आ चुका होगा। मीथेन का फॉर्मूला पूछेगा तो सी एच फोर होता है। मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर होता है। ये क्वेश्चन यदि और पूछा जाए कि मीथेन में कार्बन और हाइड्रोजन, मीथेन में कार्बन और क्या हाइड्रोजन, तो मीथेन में आपको कार्बन और हाइड्रोजन, कार्बन और हाइड्रोजन का यदि आपसे पूछा जाए कि अनुपात क्या है, चाहे परमाणुओं की संख्या का क्या अनुपात है, तो मीथेन में कार्बन और हाइड्रोजन आप देख सकते हैं, कार्बन की संख्या एक है तो यहाँ पे एक लिखेंगे, हाइड्रोजन की संख्या चार है तो यहाँ पे चार लिखा, तो एक अनुपात चार में आपको मीथेन में आपको है। तो इस तरह से आपको बोर्ड एग्जाम में कभी पूछा गया है हम लोग का सवाल कि एच टू ओ जो है, एच टू ओ मान लिया जाए कि वाटर, जिसको आप लोग जल बोलते हैं, कि जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है, तो हाइड्रोजन आप देख सकते हैं कि दो है, हाइड्रोजन आपको कितना है, दो है, ऑक्सीजन कितना है, एक है, तो जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है, दो अनुपात एक होता है। एक एग्जाम्पल हम लोग और कर लेते हैं। यदि आपसे पूछा जाए कि अमोनिया, क्या बोलो दोस्तों, अमोनिया, यदि क्वेश्चन पूछेगा कि अमोनिया में, किसमें, अमोनिया में, अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का अनुपात कितना होता है, तो नाइट्रोजन आप देख रहे हैं कि एक है और हाइड्रोजन आप देख रहे हैं कि तीन है, तो इस तरह प्रकार से हम बोल सकते हैं कि अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का अनुपात एक अनुपात तीन है। एच टू ओ में आपको हाइड्रोजन और जल का अनुपात, सॉरी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात आपको दो अनुपात एक है। उसी प्रकार से यदि आपको मीथेन में पूछा जाएगा तो मीथेन में आपको कार्बन और हाइड्रोजन का अनुपात कितना हो जाएगा, तो एक अनुपात चार हो जाएगा। जैसे एक छोटा सा क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था, सी छः एच बारह ओ सिक्स, सी छः एच बारह ओ सिक्स में ऑक्सीजन की संख्या कितना है, में ऑक्सीजन की संख्या कितना है, तो आप बोल सकते हैं कि सी बारह सी छः एच बारह ओ सिक्स, जिसको आप लोग ग्लूकोज बोलते हैं, तो ग्लूकोज जिसको आप बोलते हैं, तो ग्लूकोज में ऑक्सीजन की संख्या कितना है, छः है। ग्लूकोज में ऑक्सीजन की संख्या कितना है, छः है। यदि बात करें तो एक क्वेश्चन हम लोग और देखे थे दोस्तों, बोर्ड एग्जाम में पूछा गया सवाल में बात का जिक्र कर रहा हूँ, आपको क्वेश्चन पूछा था, आपको इस ऑब्जेक्टिव का मैं जिक्र कर रहा हूँ, ऑब्जेक्टिव इतना आपको ध्यान रखना पड़ेगा, कुछ कुछ यदि बातें आप सुनकर भी याद कर सकते हैं। यहाँ से आपको पाँच छः ऑब्जेक्टिव हमने बताने का प्रयास किया। आप लोग सुनते होंगे कि ओजोन, ओजोन क्या सुनते होंगे, ओजोन, तो ओजोन का अगर बोला जाएगा कि ओजोन का फार्मूला क्या होता है, ओजोन का सूत्र क्या होता है, तो ओजोन का फार्मूला होता है हम लोग का ओ थ्री। ओजोन का फार्मूला क्या होता है, ओ थ्री। अगर क्वेश्चन देगा कि ओजोन में, ओजोन में किसमें, ओजोन में ऑक्सीजन की संख्या कितना होता है, तो ओजोन में आप देख सकते हैं कि ऑक्सीजन की संख्या कितना है, तीन है। तो इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि ओजोन में ऑक्सीजन की संख्या तीन है, तो ओजोन में ऑक्सीजन की संख्या यदि तीन है तो ओजोन में ऑक्सीजन की संख्या तीन है तो ऑक्सीजन की संख्या पूछेगा ऑक्सीजन परमाणु की संख्या कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। चलिए इस बात को मैं पुनः रिपीट कर देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। यदि आपसे पूछता है कि मीथेन का फार्मूला क्या होता है, यदि आपसे पूछता है कि मीथेन का फार्मूला क्या होता है तो आपको बोलना पड़ेगा कि मीथेन का फार्मूला सी एच फोर होता है। दूसरा सवाल कि मार्श गैस किसको कहा जाता है, तो आप बोल सकते हैं कि मार्श गैस हम लोग मीथेन को कहते हैं। तीसरा सवाल प्राकृतिक गैस किसको कहते हैं, तो मीथेन को ही प्राकृतिक गैस कहते हैं। उसके बाद यदि आपसे सवाल करें कि आप लोग बोल सकते हैं कि आपको सरलतम हाइड्रोकार्बन क्या है, तो आपको सरलतम हाइड्रोकार्बन भी मीथेन ही है। अगर बोला जाए कि संपीड़ित प्राकृतिक गैस जिसको हम लोग बोलते हैं compress natural gas, compress natural gas, compress natural gas, तो कंप्रेस नेचुरल गैस में क्या होता है, तो आपको मीथेन होता है। यदि पूछा जाए कि बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है, तो बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन होता है। मीथेन में कार्बन और हाइड्रोजन का अनुपात क्या होता है, तो एक अनुपात चार होता है। यदि आपसे पूछे कि जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है, तो आप बोल सकते हैं कि दो अनुपात एक होता है। अमोनिया में आपको नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का अनुपात क्या होता है, तो एक अनुपात तीन होता है। ग्लूकोज में ऑक्सीजन परमाणु की संख्या कितना होता है, तो छः होता है। या ग्लूकोज का फार्मूला पूछेगा तो सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है। यदि आपसे पूछता है कि ओजोन का सूत्र क्या होता है, तो ओजोन का सूत्र ओ थ्री होता है। तो ओ थ्री होता है तो ओजोन में ऑक्सीजन परमाणु की संख्या कितना होता है, तो ओजोन में ऑक्सीजन परमाणु की संख्या तीन होता है। चलिए तो हम लोग बनाने की विधि की मैं बात कर रहा था कि आखिर आपसे पूछा जाए कि मीथेन हम लोग प्रयोगशाला में बनाते कैसे हैं, तो इसके लिए हम लोग मीथेन बनाने क्वेश्चन आपको देगा ऐसे कि मीथेन प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है, मीथेन प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है, मीथेन प्रयोगशाला में, प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है। तो आपको क्वेश्चन देगा कि मीथेन प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है, मीथेन प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है। तो अब क्वेश्चन आपको अब तक ध्यान हो जाना चाहिए आपको। और इसका कुछ अभिक्रिया पूछता है, इसे मैं आपको ऐड करता है। तो चलिए इसका हम लोग बात करें कि कैसे हम लोग बनाएंगे। तो आपको कहता है कि मीथेन प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है, तो आपको एक कंपाउंड का नाम याद रखना पड़ेगा जिसको हम लोग बोलते हैं सोडियम एसीटेट। क्या बोलते हैं, सोडियम एसीटेट। तो आपको आंसर बोले दोस्तों तो बोलता है कि आपको आज सोडा लाइम है, सोडा लाइम, तो सोडा लाइम की अभिक्रिया, सोडा लाइम की अभिक्रिया, सोडा लाइम की अभिक्रिया, सोडा लाइम की अभिक्रिया यदि सोडियम एसीटेट के साथ, यदि सोडियम एसीटेट के साथ, सोडियम एसीटेट के साथ, एसीटेट के साथ, तो हम लोग बोल सकते हैं कि मीथेन प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है। तो आपको बोलना पड़ेगा सोडा लाइम की अभिक्रिया, सोडा लाइम की अभिक्रिया, सोडा लाइम की अभिक्रिया यदि सोडियम एसीटेट के साथ, सोडियम एसीटेट के साथ, तो सोडा लाइम की अभिक्रिया यदि सोडियम एसीटेट के साथ, होता है, सोडियम एसीटेट के साथ होता है। सोडा लाइम की अभिक्रिया सोडियम एसीटेट के साथ होता है तो इससे तो इससे मीथेन गैस का निर्माण होता है। तो इससे मीथेन गैस का निर्माण होता है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि आपसे अब सवाल पूछेगा कि मीथेन गैस कैसे बनाया जाता है, तो इससे मीथेन गैस का निर्माण होता है। हमने आपको इस स्टेटमेंट को लिखने का प्रयास किया। तो चलिए पहले रिएक्शन इसको देखते हैं। तो आपको कहता है कि सोडियम एसीटेट की यदि मैं बात करूं तो C H three C double O N A, इसी को हम लोग बोलते हैं सोडियम एसीटेट। क्या बोलेंगे? सोडियम एसीटेट। तो इसी को हम लोग बोलते हैं सोडियम एसीटेट। तो आपसे पूछा जाएगा कि सोडियम एसीटेट का फार्मूला क्या होता है, तो C H three C double O N A होता है। C H three C double O N A होता है। तो आपको बोलता है कि सोडियम एसीटेट की अभिक्रिया सोडा लाइम, कौन लाइम? सोडा लाइम, तो N A O H plus C A O, N A O H plus C A O, N A O H plus C A O को बोला जाता है soda lime. N A O H plus C A O को बोला जाता है सोडा लाइम। तो चलिए हमने आपको बोला कि सोडियम एसीटेट की अभिक्रिया जब सोडा लाइम के साथ करवाते हैं, सोडियम एसीटेट की अभिक्रिया यदि आप सोडा लाइम के साथ करवाते हैं तो आपको मीथेन गैस बनता है। कौन गैस बनता है? मीथेन गैस बनता है। तो आप बोल सकते हैं यहाँ से अगर आपको दिखाई पड़ रहा होगा तो ज़रा आप देखिएगा, यहाँ से हमने क्या किया, C double O N A, C double O N A, C double O N A, और यहाँ से हम लोग N A O, N A O, N A O. चलिए देखिएगा, हमने बोला कि यहाँ से C double O N A, C double O N A और एन ए ओ को अगर आप निकालते हैं तो आप बताइएगा आपको क्या बनेगा। यहाँ पे कार्बन है, हाइड्रोजन तीन है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन जाकर ऐड होगा तो तीन और एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो इस तरह से आपको बन जाएगा सी एच फोर, जिसको हम लोग बोलते हैं मीथेन। क्या बोलते हैं? मीथेन। तो आप लोग का मीथेन अब बनकर हम लोग का तैयार हो चुका है। तो यदि आपसे सवाल करता है कि मीथेन बनाया कैसे जाता है तो आप बोल सकते हैं कि सोडियम एसीटेट की अभिक्रिया यदि सोडा लाइम के साथ कराते हैं तो मीथेन गैस का निर्माण होता है। सोडियम एसीटेट का फॉर्मूला क्या होता है, तो सोडियम एसीटेट का फॉर्मूला होता है C H three C double O N A. क्या होता है? C H three C double O N A. तो सोडियम एसीटेट का फॉर्मूला होता है C H three C double O N A, C H three C double O N A. अगर बोलेगा कि सोडा लाइम का फॉर्मूला क्या होता है तो N A O H, N A O H plus C A O, N A O H plus C A O, N A O H plus C A O. तो चलिए आप लोग को मीथेन गैस बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन इसी में हम लोग को जुड़ता है दोस्तों कि मीथेन गैस की अभिक्रिया यदि आप क्लोरीन के साथ करवाते हैं प्रकाश की उपस्थिति में तो क्या बनता है। तो हम लोग इसी में ऐड करते हैं, इसी क्वेश्चन में आपको लिखना पड़ेगा कि मीथेन गैस की अभिक्रिया, मीथेन गैस की अभिक्रिया, मीथेन गैस की अभिक्रिया क्लोरीन के साथ, क्लोरीन के साथ प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति में मीथेन गैस की अभिक्रिया क्लोरीन के साथ प्रकाश की उपस्थिति में। तो आपको बोलता है कि मीथेन गैस की यदि हम लोग बात करें तो फार्मूला हो गया सी एच फोर, क्लोरीन अगर बोले तो सी एल टू हो गया। लाइट आपको कहता है कि प्रकाश की उपस्थिति में यदि आपको करवाना है तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि मीथेन जो आपको नज़र पड़ रहा है, मीथेन से आपको हाइड्रोजन एक हटाना है, मीथेन से आपको हाइड्रोजन एक हटाना है। जब हटा दीजिएगा हाइड्रोजन तो आपके पास हाइड्रोजन कितना बचेगा, तीन बचेगा। और यहाँ पे कहता है कि सी एल यहाँ पे जो दो है, सी एल की संख्या कितना है, दो, तो एक सी एल को आप इसी को दे दीजिए तो आपको बन जाएगा कंपाउंड कुछ इस कदर। और यहाँ से आपने जो हाइड्रोजन हटाया था और यहाँ से आपने आपका जो एक सी एल बच रहा है एच सी एल आपको बाहर हो जाएगा। उसके बाद यदि आप इसी का यदि आप रिएक्शन और करवाते हैं, इसी कंपाउंड को लेकर के C H three C L, इसको पुनः आप रिएक्ट करवाते हैं क्लोरीन के साथ प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति में। फिर से हमारी बात को सुनिएगा, यहाँ से हाइड्रोजन एक हटाइए, यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, तीन है, तो यहाँ से एक हाइड्रोजन आप हटा दीजिए, तो हटाइएगा तो कितना बचेगा, दो बचेगा। और यहाँ से एक सी एल को ले आइए, यहाँ से सी एल टू है, यहाँ से एक सी एल को ले आइए और इसमें ऐड कर दीजिए, तो जोड़ दीजिएगा तो यहाँ से ऑलरेडी पहले से एक सी एल था अवेलेबल, एक सी एल और लाइएगा तो आपको सी एल कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो बोल सकते हैं कि C H two C L two बन गया। उससे पुनः रिएक्ट करवाइए आप C H two C L two की अभिक्रिया पुनः हम लोग यदि क्लोरीन के साथ कराते हैं, जब तक आपका हाइड्रोजन समाप्त नहीं होता है तब तक आप रिएक्शन करवाते रहिए। तो यहाँ से फिर हाइड्रोजन मैं एक हटाता हूँ, यदि आप पुनः एक हाइड्रोजन हटाइएगा तो एक हाइड्रोजन हटाइएगा तो यहाँ क्या बचेगा, सी एच बचेगा। तो यहाँ पे आपको बचेगा सी एच, और यहाँ से क्लोरीन एक लाइए तो तीन दो पहले से था, एक लाइएगा तो सी एल थ्री हो जाएगा। एक अभी भी हाइड्रोजन बचा हुआ है तो इसकी अभिक्रिया आप पुनः करवा दीजिए, C H C H C L three C H C L three C H C L three plus C L two, प्रकाश की उपस्थिति में हो रहा है तो आपको पुनः यहाँ से हाइड्रोजन हटाइए, हटाइएगा यहाँ से आप यदि हाइड्रोजन को, यहाँ से यदि आप हाइड्रोजन को हटाइएगा तो बचेगा क्या, सी बचेगा। यहाँ पे क्लोरीन यहाँ से एक लाइएगा तो यहाँ पे आपको हो जाएगा तीन, पहले से एक और आएगा तो सी एल फोर हो जाएगा। आप जरा समझिएगा, इन लोग का नाम थोड़ा सा लिखना आपको बड़ा इंपॉर्टेंट है। चलिए इसका नाम बात करें तो इसका बोलता है क्लोरोमीथेन, क्लोरोमीथेन। यदि क्लोरोमीथेन का फार्मूला पूछे तो आपको हो जाएगा C H three C L. यहाँ पे लिखा गया है C H two C L two, इसका नाम पूछेगा तो बोलेगा डाइक्लोरो, क्या बोलेंगे, डाइक्लोरो और एक कार्बन है तो मीथेन हो जाएगा, डाइक्लोरोमीथेन। आगे लिखा गया C H C L three, इसको आप लोग भली भांति जानते हैं, ट्राइक्लोरोमीथेन बोलिए या तो क्लोरोफॉर्म बोलिए, क्लोरोफॉर्म। यदि कोई बंदा बोलता है ट्राइक्लोरो तो तीन क्लोरीन तो ट्राइक्लोरो हो जाएगा, तीन क्लोरीन तो ट्राइक्लोरो, ट्राइक्लोरो और मीथेन हो जाएगा, ट्राइक्लोरो और क्या हो जाएगा, मीथेन हो जाएगा। इसको आप बोलिएगा तो क्लोरीन कितना है, चार, तो बोलेंगे tetra chloro, tetra chloro, tetra chloro, एक कार्बन है तो क्या हो जाएगा, मीथेन हो जाएगा। या इसी को हम लोग पायरीन भी बोलते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पायरीन। तो आपसे यदि सवाल करें कि मीथेन गैस प्रयोगशाला में कैसे बनाया जाता है तो आपको बोलना पड़ेगा कि सोडियम एसीटेट की अभिक्रिया जब सोडा लाइम के साथ करवाते हैं तो इससे हम लोग का मीथेन गैस का निर्माण होता है। तो इससे हम लोग का क्या बनता है, मीथेन गैस का निर्माण होता है। तो सोडियम एसीटेट की अभिक्रिया यदि आप सोडा लाइम के साथ करवाते हैं तो इससे हम लोग का मीथेन गैस का निर्माण होता है। और यदि आपको बोला जाए कि मीथेन गैस की अभिक्रिया क्लोरीन के साथ करवाइए तो आप क्या कीजिएगा कि मीथेन ले लीजिएगा, क्लोरीन ले लीजिएगा और प्रकाश की उपस्थिति में करवाना है तो हाइड्रोजन एक हटाते जाइएगा, आपको प्रोसेस यही ध्यान रखना है। यहाँ पे हाइड्रोजन चार था, यहाँ से एक हाइड्रोजन आप हटा दीजिए, एक हाइड्रोजन हटाइएगा तो यहाँ पे हाइड्रोजन कितना बचेगा, तीन बचेगा, और एक क्लोरीन दो गो रहेगा तो ओकरा से एगो आपको जोड़ते जाना है। यहाँ से एगो हाइड्रोजन हटाया तो एक हाइड्रोजन आपने हटाया तो यहाँ पे बच गया क्या हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन बच गया। अब यहाँ से दो क्लोरीन था तो यहाँ से आपने दो से एक निकाला तो बचा यहाँ पे सी एल, ऐड करना है। दो क्लोरीन में से एक क्लोरीन आपको इसमें जोड़ देना है, कि वो किसको हटा करके, हाइड्रोजन को हटा करके। जैसे पुनः C H three C L लिखा गया है तो यहाँ से आप एक हाइड्रोजन को हटा दीजिए, आप क्लोरीन को पुनः जोड़ दीजिए यहाँ से ला करके, तो C H two C L two हो जाएगा, आपको ही लिखा गया है। अभी जब इसका भी क्रिया करवा रहे हैं C H two C L two, तो यहाँ से हाइड्रोजन आप हटाइएगा तो दो है तो बचेगा कितना, एक, एक बचेगा, और एक यहाँ से क्लोरीन को जोड़ना है तो दो पहले से था, एक जोड़िएगा तो यहाँ एक हटाना है, हाइड्रोजन को एक हटाना है या क्लोरीन को एक बढ़ाना है। आपको हाइड्रोजन को एक हटाना है और क्लोरीन को एक बढ़ाना है, यही आपको रिएक्शन में लिखना है। चलिए तो हमने आपको पहला कंपाउंड बताने का प्रयास किया मीथेन के बारे में। अब ज़रा समझिएगा इथाइल अल्कोहल हम लोग कैसे बनाते हैं, इथाइल अल्कोहल हम लोग कैसे बनाते हैं। तो इथाइल अल्कोहल के बारे में हम लोग समझते हैं कि इथाइल अल्कोहल हम लोग बनाएंगे कैसे। तो चलिए हम लोग इसको रफ करते हैं, उसके बाद हम लोग इथाइल अल्कोहल की तरफ भी चलते हैं। चलिए तो अगला आपको क्वेश्चन लिखा गया है इथाइल अल्कोहल कैसे बनाया जाता है। तो यदि आप इथाइल अल्कोहल के बारे में अगर देखिएगा तो आपको इथाइल अल्कोहल का फार्मूला पहले क्या होता है तो C two H five O H होता है। इथाइल अल्कोहल का फार्मूला क्या होता है, C two H five O H होता है। तो कहता है दोस्तों कि ethyl alcohol, ethyl alcohol, ethyl alcohol प्रयोगशाला में, किण्वन विधि द्वारा, किण्वन विधि द्वारा बनाया जाता है। इथाइल अल्कोहल प्रयोगशाला में किण्वन विधि द्वारा बनाया जाता है। अब कहता है कि इस विधि में, इस विधि में शर्करा को, किसको? शर्करा को, शर्करा को इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में जल अपघटन, जल अपघटन कराने से, जल अपघटन कराने से ग्लूकोज तथा फ्रुक्टोज, ग्लूकोज तथा फ्रुक्टोज का निर्माण होता है, का निर्माण होता है तथा ग्लूकोज को जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में, जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में, की उपस्थिति में गर्म करने पर इथाइल अल्कोहल का निर्माण होता है। चलिए, तो हमने आपको बोला कि इथाइल अल्कोहल किण्वन विधि द्वारा बनाया जाता है प्रयोगशाला में। अब बोलता है किस विधि में शर्करा को, तो शर्करा को हम लोग बोलते हैं चीनी। क्या बोलते हैं? चीनी। तो आप बोल सकते हैं सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, यही आपका शर्करा है। किसका फॉर्मूला है? चीनी बोलिए या तो शर्करा बोलिए। इसको कहता है कि जल अपघटन करवाइए। कौन अपघटन? जल अपघटन करवाइए इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में यदि आप जल अपघटन करवाते हैं तो आपको यहाँ से बनता है सी छः बारह सी छः एच बारह ओ सिक्स प्लस सी छः एच बारह ओ सिक्स। इसको आप लोग बोलिएगा ग्लूकोज, ग्लूकोज। इसको आप लोग बोलते हैं फ्रुक्टोज। क्या बोलते हैं? फ्रुक्टोज। उसके बाद बात कहता है कि इसी में आपको बोलता है कि जो आपका ग्लूकोज हो या फ्रुक्टोज है उसको आपको क्या कीजिए, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ये जो, ये जो आपका है जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में, जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में बदल जाएगा C two H five O H. कहने का मतलब इथाइल अल्कोहल में, किसमें बदलेगा? इथाइल अल्कोहल में बदल जाएगा। तो इसको पहले आप एक बार सुन लीजिए।
कहता है कि शर्करा को जल अपघटन कराने से, शर्करा को जल अपघटन कराने से ग्लूकोज का निर्माण होता है। शर्करा को जल अपघटन कराने से ग्लूकोज का निर्माण होता है, जो जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में इथाइल अल्कोहल में बदल जाता है। इतना भी लिख दीजिएगा तो आपको काम चल जाएगा, इतना अगर ना भी लिखिएगा तो एक बार मैं इसको शॉर्ट बोल देता हूँ, आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा, अन्यथा आप लोग इतना भी लिखिएगा जैसे आपकी मर्जी। अभी दोस्तों यदि बात करें तो रात्रि के अभी दस, साढ़े दस बज रहे होंगे और मैं आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ। चलिए आप लोग का प्यार हमेशा ऐसे ही बना रहेगा, मुझे आशा है आप लोग वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा और लाइक के साथ साथ कमेंट भी कीजिएगा। लाइक कीजिए सबसे पहली प्राथमिकता और उसके बाद कमेंट अवश्य करें। आपको मतलब वीडियो में क्या प्रोग्रेस है, क्या क, मतलब कमियां हैं, उसको आप बोलिए कम से कम, ताकि मैं उसको और अपग्रेड करने का प्रयास करूंगा। तो आप लोग बोलिएगा तब तो कुछ अपग्रेड होगा। आप लोग कुछ बोलते हैं नहीं, कमेंट तक नहीं करते हैं, वीडियो देखते हैं पूरा वीडियो भी नहीं देखते हैं। यदि आप पूरा वीडियो देखिएगा तब तो आपको कुछ समझ में आएगा। जो भी दोस्तों अगर वीडियो देखिए तो पूरा देखिए और देखते हैं तो लाइक कीजिए और कमेंट अवश्य करें। आपको क्या दिक्कत हो रहा है, क्या परेशानी हो रहा है, कहाँ पे हम लोग गलती कर रहे हैं, कहाँ पे हम लोग को सुधार करना चाहिए, वही आपको सुधार किया जाएगा। तो इसीलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है, काइंडली रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग वीडियो देखिए तो पूरा देखिए और लाइक कीजिए और कमेंट अवश्य करें। कमेंट में कोई कमी ना कीजिए और लाइक में कोई कमी ना कीजिए, क्योंकि दस साढ़े दस बजे रात के ग्यारह बारह बजे तक आपको लिए वीडियो बनाना अपलोड करना बहुत कठिन कार्य होता है। तो चलिए आपको इसको शॉर्ट में बोल सकते हैं कि शर्करा को जल अपघटन कराने से, शर्करा को जल अपघटन कराने से ग्लूकोज का निर्माण होता है, जो जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में इथाइल अल्कोहल में बदल जाता है। इतना भी लिख दीजिएगा तो हम लोग को काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए एक क्वेश्चन हम लोग और करते हैं कि एसिटिक अम्ल कैसे बनाया जाता है। एक और करते हैं, एट लास्ट क्वेश्चन है, उसके बाद जो भी हम लोग का रिमेनिंग होगा वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट मैं काइंडली कर रहा हूँ कि आप लोग थोड़ा सा वीडियो को जब देखिए तो पूरा देखिए और कमेंट और लाइक एकदम करें। जब जो भी देखें एकदम कमेंट करें और कमेंट थोड़ा सा कीजिएगा कि ताकि मैं एक मतलब अपने आप को कुछ और सुधार सकूं। तो चलिए हमने लिखा यहाँ पे अगला क्वेश्चन कि एसिटिक अम्ल कैसे बनाया जाता है, एसिटिक अम्ल कैसे बनाया जाता है। तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों कि जो हम क्वेश्चन लिख रहे हैं यहाँ से आपको जो भी क्वेश्चन आपको लिखा गया है इस तरह से आपको क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में कोई ना कोई पूछा जाता है, ध्यान रखना। इतना ही आपको कंपाउंड है जो आपको बनाने के लिए देता है। तो चलिए हम लोग इसको पढ़ लेते हैं एक बार। रिएक्शन में ही हम लोग स्टेटमेंट पढ़ लीजिएगा आप लोग, मैं रिएक्शन ही लिखता हूँ। कहता है कि इथाइल अल्कोहल को, Ethyl alcohol C H three C H two O H, इसको आप लोग बोलते हैं इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल। तो इथाइल अल्कोहल को कहता है कि ऑक्सीकृत कर दीजिए। क्या कर दीजिए? ऑक्सीकृत। ऑक्सीकृत मतलब ऑक्सीजन की संख्या बढ़ा दीजिए और हाइड्रोजन की संख्या घटा दीजिए, तो उसी को बोलते हैं ऑक्सीकरण। तो इथाइल अल्कोहल को ऑक्सीकृत करने से, इथाइल अल्कोहल को ऑक्सीकृत करने से, इथाइल अल्कोहल को क्या करने से, ऑक्सीकृत करने से आपको बनता है एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल, इथाइल अल्कोहल को ऑक्सीकृत करने से एसिटिक अम्ल का निर्माण होता है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि इथाइल अल्कोहल से, इथाइल अल्कोहल को ऑक्सीकृत करने से एसिटिक अम्ल का निर्माण होता है। तो आप इसको बोल सकते हैं वन लाइन। और यहाँ से हम लोग को दो अंक का क्वेश्चन पूछता है कि इथाइल अल्कोहल से जब एसिटिक अम्ल बनता है तो यह प्रक्रिया ऑक्सीकरण क्यों होता है? क्योंकि बोलेंगे कि इथाइल अल्कोहल में ऑक्सीजन की संख्या एक होता है, जबकि एसिटिक अम्ल में ऑक्सीजन की संख्या बढ़ गया है, एक से दुगना हो गया है, और ऑक्सीजन की संख्या में अगर वृद्धि होता है तो उसी को बोलते हैं ऑक्सीकरण। तो ऑक्सीजन की संख्या में वृद्धि होने का गुण ही ऑक्सीकरण कहलाता है। तो आप देख सकते हैं कि इथाइल अल्कोहल में ऑक्सीजन की संख्या एक है, बल्कि यहाँ पे अगर देखिएगा तो एसिटिक अम्ल में ऑक्सीजन की संख्या आपको कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या में वृद्धि हुई है, तो इसको बोलेंगे ऑक्सीकरण है। क्या है? ऑक्सीकरण है।